राजनीती सम्भावनाओं का खेल है, ये तो सभी ने सुना हैं, लेकिन कितने शड्यंत्र इस राजनीती को करने के लिए करने पड़ते हैं, ये आपको अभी नहीं समझ में आता, लेकिन जब इसको आप गहराई से समझेंगे, देखेंगे, जिस तरीके से गहलोद के शड्यं के रचेता हमारी राजस्थान की राजनीती में भी मौजूद है नरेश मीना थपड़कांड के पीछे किसका है शड्यांत्र ये बार-बार हम आपके सामने लेकर आते हैं और एक और खुलासा यहां पर आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं कि क्या वाकई में नरेश मीना थ हपड़कांड रचा गया था क्या इसकोई पीछे किसी की साजिश छुपी थी ये सब हम आपको डीटेल में सबूत के साथ बताने वाले हैं इसलिए जोड़े रहेगा आखिर तक हमारे साथ नमस्कार मैं हुचेतना शर्मा आप देखना शुरू कर चुके हैं समवाद भारत का भारत के लिए और इस मुद्दे पर बातचीत करने के लिए एक्सपोज करने के लिए हमारे साथ मौजूद है हमारे एडिटर इंचीफ वर्नुभन सालीजी वर्नु सर मैं चाहूंगी कि हम जिस मुद्दे पर बात करने वाले हैं उसको समझने के लिए अच्छे से एक ब जब कंडिटेट उम्मेट उनल को मी मार काडि शाल क्वाना ज़ुनन मार काडि कारें अब भूम रोचोए जो चोना करें जो दोक्ताङन आप दोचाव मार काडि याप मोटूर रहा है कि रोंहेगी अधे、 बत्या भी आरीची कि बत्यायगी आरीची आज़ा हुआ कर आजा आज पूमी मेलेची और अधे वἉन望गा हुआ को आजा हुआ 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 अधे, याज़ा वाही जा इखित नहां कंगे आज़ा हुआ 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 हाँ नरेश भाई साब जितने गांट करें जो आदिमी माट करने बठाने जिदन गोड यह लागया है जी दने अजार बार फोना है दस मिंट को दस मिंट को दस मिंट माई पेशा को ना ले फोन करो जो नरेश भाई को दियां रहां जो कि उच्छा बचकर बोड बंद हो जाओगा और दस मिंट माई पुलीस कुसे वा जाओगा जा है जहर इने इन ड़ी पर सितने पडेम चेरजर फेयर पस स्पनृ प्लीस साह को दोरेट को द्तुट मरत पार सिंटक़ मज़ेएखक द्रतों जो संट निया घृग सकन जोतीरत जो माट तको देखरईखक्ड़ एक के तो देखा आपने, समझा आपने कुछ, नहीं समझें, तो चलिए हम समझाते हैं बरुश सर आप बताईए कि ये जो बाचीत का दौर इसमें चल रहा था और उसके बाद जो समझ में आ रहा है, क्या आपको नहीं लगता कि नरेश मीना थपड़ कांड एक रचा गया शड़ेंतर था लेकि इस बाचीत में आपको ये समझ में आ रहा होगा, कि ये शक्स बार बार कह रहा है कि ये जब घटना करम घट रहा था, तो कई बार हरीश मीना का फोन आ रहा था वो प्रॉपर उसका डेवलप्मेंट ले रहे थे, और उससे पहले भी उन्हों ने कई बार इस पूरे को करना कैसे है, जो समरावता में हुआ था, उस पर बातचीत लोगों से की थी, काड़ियां गुमा गुमा कर की थी, यही सब कुछ वो बोल रहा है इस से साफ समझ में आता है, यह सब के पीछे हरीश मेना थे, अब आप सोच रहे हैं कि यह शडियंत्र क्यों हुआ, अगर यह सोच रहे हैं तो खेल, पॉलिटिक्स शडियंत्रों का ही खेल है, आप फेहरिस्त उठा के देख लीजिए, कब शडियंत्र नहीं हुआ, क्या मह इपाल मदेड़ना के साथ हुआ, वो शडियंत्र नहीं था, क्या सचिन पाइलिट के साथ हुआ, वो शडियंत्र नहीं था, क्या 25 सिप्टेंबर को जो कॉंग्रिस की आलकमान के साथ हुआ, वो शडियंत्र नहीं था, क्या उमेद अराम बेरिवाल को जिस तरीके से छीना वो शडियंत्र नहीं था, शडियंत्र हर मौके पर पुर्जोर तरीके से लगातार होते रहे, जिस तरह से गैलोत के OSD ने पेपर एलीक से लेकर और दूसरी चीजों से लेकर, शडियंत्र बताए, फोन टेपिंग से लेकर, शडियंत्र तो लगातार होते रहे, उसी तरीके का शडियंत्र यहां पर भी ऐसे शडियंत्र की बू आ रही है कि यह जो थपड़कांड था यह सब कुछ हरीश मीना द्वारा किया गया था आप इस बात को समझिए कि केसी मीना जैसे कैंडिडेट को लाना जो भी हरीश मीना की पसंद बताते हैं क्या वज़े थी जब आपके प पास टॉंक जैसी धरती से जहां से खुद सचन पाइलिट है इतने लोगप्रिय लोग होने के बावजूद आपने केसी मीना को क्यों चुना और फिर आपने यह थपड़कांड क्यों रचा यह सारी चीज़े बताती है कि शडियंत्र तो बहुत जबर्दस था लेकिन इससे समाज का नेता कौन बनेगा टॉंक से मीना समाज का सबसे बड़ा नाम कौन बनेगा टॉंक से लोगप्रियता किसकी सबसे ज़्यादा होएगी और किसका चीछा लेदर होना चाहिए यह सब कुछ करने के लिए ही हरीश मीना ने यह किया क्योंकि वहां से अगर कोई और जाएगा सब कुछ एक छत्र राज नहीं चलेगा हरीश मीना को उसी का राज चाहिए जो उनके अधीन रह सके इसके अलावा इसका और कोई लॉजिक नहीं बैठता और यही वज़ा है आप देखिए तमाम सारी जातियों के जो नेता हैं वो सबसे बड़े नेता बनना चाहते चाहिए फिर वो हनुमान बेनिवाल हो जाटों के बड़े नेता बनना चाहते हैं गुर्जरों के बड़े नेता सचिन बाइलिट बनना चाहते हैं इसी तरीके से मीना के बड़े नेता बनने का खेल यह सब चल रहा है कि रोडीलाल मीना जिस तरीके से आज मीना समाज के सब से बड़े नेता का एक छात्र राजव कर रहे हैं वो अपने कारणों की वज़े से कर रहे हैं लेकिन ये लोग भी बनना चाहते हैं और उसके लिए ये सारे शर्यांत्रफोर लेकिन अगर हम शर्यांत्रों की राजनीती से दूर हो कर अगर हम सच में इन चीजों को देखे तो कही ना कही उनको ये भै होगा कि नरेश मीना अगर जीत जाते हैं, नरेश मीना को सपोर्ट मिल गया, मीना समाज का तो उनकी राजनीती तो कही ना कही खत्म हो जाएगी जाहिर तोर पर जाहिर तोर पर देखिए आप इस बात को समझे है हरीश मीना पूर्व आईएस है दिमाग बहुत है उनके पास और वो दिमाग अच्छे के लिए इस्तमाल हो सकता है शड़ी अंतरों के लिए कि हो सकता है फिलहार शड़ी अंतरों के लिए हो रहा है ठीक वैस सब कुछ करके भी नहीं जीत पा रहे हरीश मीणा के लोग तो ये हरीश मीणा के लिए एक तरह से डिमीन होने वारी बात थी तो वो सामदाम दटबेच करके किसी भी तरह से नरेश मीणा को हराना था तो आपको नहीं लगता कि ये डाव उनके उपर उल्टा पड़ गया जिस तरीती से गाओं में लेकिए डाव खेला इसलिए गया होगा कि वो समरावता से बाहर निकले ही नहीं वो और जगा जाए नहीं और इलेक्शन के वक्त अगर कैंडिडेट सब जगा नहीं जा पा रहा तो कहीं न कहीं उसका पावर कम हो रहा है लेकिन उसका तिल का ऐसे ताड़ बनेगा नरेश मीना समरावता से पूरे के पूरे तौंक में ही नहीं, बलकि पूरे राज्य में ही नहीं, बलकि पूरे देश में एक आवाज बन जाएंगे, ऐसा हरीश मीना ने नहीं सोचा होगा, तो बिल्कुल उल्टा तो पड़ा है, और उल्टा ही नहीं, पूरा उल्टा पुल् प्रदाशन कर रहे हैं नरेश मिना को छुडाने के लिए तो ये जो समरावता गाउं से जो छिडी हुई चिंगारी थी उसमें पूरे राजस्थान में आग लगा दी है फिर चाहे से वो मारवार से लेकर हाडोतित का एरिया हो और नरेश मिना को और जादा मशूर कर दिया है और जादा लोगप्रता मिल गई है और जादा अपनी सांतवनाई मिल रही है लोगों की और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जहां लोग अपने दिमाग का स्तमाल करकर आगे मीना समाज जैसे जो नीता हैं इनको सपोर्ट करेंगी क्योंकि जिस तरीके से किरोडी लाल मीना के बीच में गए वहां पर एक बहुत इशांदार तरीके से उनसे सवाल पूछा समाज के वहीं खड़े वे नेता ने और थपड़ पर जवाब माग लिया जिसका निरुत्तर हो गए कि रोडी लाल मीना जवाब नहीं दे पाए कोई तो यहां लोगों को अच्छे से समझ मे कि यह किसका शड्यंत्र है किसके लिए रचा जा रहा है क्यों रचा जा रहा है हम तो मातर एक जरिया है आपको इन सब चीजों से रूबरू करवाने का आपको क्या समझ में आता है आप बताईएगा जरूर आपको क्या लगता है कि यह तमाम तरीका जो शड्यंत्र है जो ह उमने एक्सपोज किया है इस वीडियो में क्या वाकई में ऐसा हो सकता था, हुआ है या फिर क्या है इसका परिणाम, फ्यूचर में बताएगा जरूर कॉमेंट पर करके कॉमें राय अपनी लिखियेगा जरूर कैसा लगा वीडियो ये बताना न भूलेगा और ऐसे ही और वी एडिटिंग भी मिल गई, लेकिन उसे अप्लोड करने के लिए अच्छे वियोर्शिप वाला चैनल नहीं है, और अगर वो सब भी मिल गया, तो पॉड्कास्ट को अच्छे SEO के साथ अप्लोड करने का डिजितल सपोर्ट नहीं है, और अगर ये सारी चीजे एक साथ मिल रह और तो और सिर्फ पॉड्कास्ट ही नहीं, उसके साथ आपको मिल रही है उसी पॉड्कास्ट में 5 रील्स फ्री, वोवे सिर्फ 8,000 रुपे में, और ये सब कुछ मिल रहा है आपको सिर्फ और सिर्फ मिशी मीडिया सॉलूशन्स में, तो सोच क्या रहे हैं, अगर आप भी चाहते हैं, पॉड्कास्ट के जरीए पूरे सोचल मीडिया पर छाना, तो अभी कॉंटाक्ट कीजिए, स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर